आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बहुत ही इजी एंड क्विक बनके तैयार हो जाने वाली सब्जी की रेसिपी। इसका नाम है baby corn masala. Baby corn masala बनाने में बहुत ही इजी है, खाने में सुपर टेस्टी है और बहुत ही कम इंग्रेडिएंट के अंदर बनके तैयार भी हो जाता है। Baby Corn के अंदर ढेर सारा फाइबर, फॉलिक एसिड होता है और बहुत सारे पोषक तत्व होते हैं जो हमारे लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होते हैं। तो ये सब्जी बहुत ही हेल्दी भी है।
हाय एवरीवन, मैं हूँ निधि, आपका बहुत बहुत स्वागत है NIDHI'S JAIN FOOD में।
ये सब्जी को आप लंच में भी बना सकते हो और डिनर में भी बना सकते हो और ये सब्जी को आप पूरी, पराठा और roti के साथ सर्व कर सकते हो।
तो आइए फ्रेंड्स, देखते हैं इस मज़ेदार सी रेसिपी को।
Restaurant style baby corn masala बनाने के लिए सबसे पहले हमें ज़रूरत पड़ेगी baby Corn की। तो यहाँ पे मैंने baby Corn को लिया है और यहाँ पे हमें इतनी ही सब्जियों की ज़रूरत पड़ेगी, टमाटर, पत्ता गोभी और धनिया पत्ती को। तो यहाँ पे हमें baby Corn लेना है और baby Corn को नाइफ़ की मदद से इस तरह से हम लंबा लंबा कट कर लेंगे। मैंने यहाँ पे baby Corn को लंबा कट किया है, अगर आप चाहो तो इसे गोल में भी कट कर सकते हो। यहाँ पे मैंने baby Corn को कट करके तैयार कर लिया है। गैस के ऊपर एक कढ़ाई को रखेंगे और इसके अंदर टू टेबलस्पून जितना ऑयल को डालेंगे। गैस की फ्लेम को हम स्लो करेंगे और स्लो फ्लेम पे यहाँ पे हम baby Corn को सौते करना है। तो यहाँ पे हम baby Corn को इसके अंदर डालेंगे और सौते करेंगे। Baby Corn यहाँ पे जब तक सॉफ्ट ना हो जाए, अच्छे से कुक ना हो जाए, तब तक यहाँ पे हमें इसे सौते करना है। इसे सौते करते हुए मुझे डेढ़ मिनट हो गई है और डेढ़ मिनट के अंदर ही यहाँ पे हमारा baby Corn बहुत ही अच्छे से कुक हो चुका है, एकदम सॉफ्ट हो चुका है। तो इसे हम ऑयल में से बाहर निकाल देंगे। कढ़ाई के अंदर ऑयल बच गया है तो यहाँ पे हम इसके अंदर ही रहने देंगे और इसके अंदर डालेंगे हम घी को। अगर आप चाहो तो यहाँ पे बटर का भी यूज़ कर सकते हो। हम यहाँ पे थ्री टेबलस्पून जितना घी को डालेंगे। अभी हम गैस को ऑन कर लेते हैं। घी और ऑयल अच्छे से गर्म हो जाने के बाद यहाँ पे हमें खड़े मसाले डालने हैं इसके अंदर। सब्जी के अंदर हम घी और ऑयल को मिक्स करके बनाएंगे तो सब्जी का टेस्ट अच्छा लगता है, इसीलिए यहाँ पे हमने मिक्स किया है। खड़े मसाले में यहाँ पे मैंने एक तेज़पत्ता, दो लौंग और वन टेबलस्पून जितना जीरा डाला है और दो हरी मिर्चियों को डाला है। सभी मसाले अच्छे से सौते हो जाने के बाद यहाँ पे हम इसके अंदर डालेंगे पत्ता गोभी को। पत्ता गोभी को यहाँ पे मैंने चॉपर के अंदर चॉप किया है और वन बाउल जितना है, इसे भी यहाँ पे हम सौते करेंगे। पत्ता गोभी को यहाँ पे हमें बहुत ही अच्छे से सौते करना है और अच्छे से ये कुक हो जाने के बाद ही यहाँ पे हमें इसके अंदर डालने हैं मसाले। तो यहाँ पे हम इसके अंदर डालेंगे काली मिर्च का पाउडर, क्योंकि हमने खड़े मसाले के अंदर काली मिर्च को नहीं डाला था, इसीलिए यहाँ पे हम इसका पाउडर डालेंगे तो ये मुंह में नहीं आएंगे तो अच्छे लगेंगे।
और यहाँ पे हम इसके अंदर डालेंगे वन फोर टी जितना ड्राई जिंजर पाउडर को, अदरक की जगह पे हम डालेंगे। और यहाँ पे हमने खड़े मसाले के अंदर इलायची को भी नहीं डाला था तो यहाँ पे हम ग्रीन इलायची का पाउडर डालेंगे वन फोर टी जितना। सभी को यहाँ पे हम सौते करेंगे और सौते हो जाने के बाद यहाँ पे हम डालेंगे टमाटर की प्यूरी को। यहाँ पे मैंने चार टमाटर लिए थे और बड़ी साइज़ वाले लिए थे और इसकी यहाँ पे मैंने टमाटर प्यूरी को तैयार किया है और वही प्यूरी को यहाँ पे हम इसके अंदर डालेंगे। अभी यहाँ पे हम इसके अंदर डालेंगे रेड मिर्ची पाउडर को। यहाँ पे मैंने काश्मीरी मिर्च का यूज़ किया है, जिसकी वजह से यहाँ पे इसका कलर भी बहुत ही बढ़िया आएगा और ज़्यादा तीखा भी नहीं लगेगा। और स्वाद के अनुसार यहाँ पे हम नमक को डालेंगे और वन टेबलस्पून जितना धनिया जीरा पाउडर को भी डालेंगे। सबको यहाँ पे हम अच्छे से मिक्स करेंगे और मिक्स करने के बाद यहाँ पे हम इसे ढक के 10 मिनट के लिए कुक करेंगे। जब तक इसके अंदर ऑयल रिलीज़ नहीं हो जाता है तब तक यहाँ पे हमें इसे कुक करना है। सब्जियाँ और मसाले बहुत ही अच्छे से कुक होते हैं तब तक यहाँ पे हम काजू और मगज के बीच की पेस्ट को तैयार करेंगे। यहाँ पे मैंने 10 नंग काजू और वन टेबलस्पून जितने मगज के बीज को लिया था और इसे गर्म पानी के अंदर मैंने भिगो के तैयार किया है। आधे घंटे के लिए मैंने इसे भिगो के रखा था। अभी यहाँ पे हम मिक्सर जार लेंगे और इसे क्रश करके इसकी पेस्ट तैयार करेंगे। पाँच मिनट हो चुकी है तो यहाँ पे हम इसे चेक कर लेते हैं। यहाँ पे टमाटर और पत्ता गोभी बहुत ही अच्छे से कुक हो चुका है और ऑयल भी रिलीज़ हो चुका है। तो अभी यहाँ पे हम गैस को ऑफ कर लेते हैं और ये कढ़ाई को नीचे उतारेंगे। इसके अंदर से हमने जो तेज़पत्ता डाला था इसे हम निकाल देंगे और इसके अंदर यहाँ पे हम थोड़ा सा पानी डाल के इसे क्रश करेंगे। ज़रूरत के हिसाब से यहाँ पे हम पानी को डालते जाएंगे और इसे यहाँ पे हम क्रश करेंगे। एकदम स्मूथ gravy को तैयार करेंगे। ये प्रोसेस को आप मिक्सर जार में भी डाल के कर सकते हो, लेकिन इसके लिए आपको इसे पूरी तरह से ठंडा करना पड़ेगा और ठंडा हो जाने के बाद ही आपको मिक्सर जार के अंदर डाल के इसे क्रश करना पड़ेगा। लेकिन इस तरह से हम क्रश करेंगे तो ये गर्मा गर्म रहेगा तो भी ये क्रश हो जाएगा, तो यहाँ पे हमारा टाइम बचेगा, इसीलिए यहाँ पे मैंने इस तरह से क्रश किया है। यहाँ पे एकदम स्मूथ वाली gravy बनके तैयार हो चुकी है। तो कढ़ाई को यहाँ पे हम फिर से गैस के ऊपर चढ़ाएंगे, गैस की फ्लेम को मीडियम करेंगे और यहाँ पे हमने काजू और मगज के बीच की पेस्ट को तैयार किया है तो वही पेस्ट को यहाँ पे हम इसके अंदर डाल देंगे। अभी सबको अच्छे से मिक्स करेंगे। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आ रही है और इसी तरह की नई नई रेसिपी को आप देखना चाहते हो तो मेरी चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे मेरी आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। जो baby Corn को हमने यहाँ पे सौते करके तैयार किया था वही baby Corn को यहाँ पे हम इसके अंदर डालेंगे और वन टेबलस्पून जितना यहाँ पे हम कसूरी मेथी को हाथ के अंदर रगड़ के इसके अंदर डालेंगे और वन टेबलस्पून जितना यहाँ पे हम डालेंगे गरम मसाला। अगर आपके पास किचन किंग मसाला है तो वो भी आप यहाँ पे डाल सकते हो।
सबको यहाँ पे हम मिक्स करेंगे और मिक्स करने के बाद यहाँ पे हम ढक के इसे दो मिनट के लिए कुक कर लेते हैं। दो मिनट के बाद यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे हमारी super tasty and delicious baby corn masala की सब्ज़ी बनके तैयार हो चुकी है। ऊपर यहाँ पे हम फ्रेश फ्रेश धनिया पत्ती को डालेंगे और सर्विंग प्लेट के अंदर सर्व करेंगे। इसे मैंने यहाँ पे chapathi के साथ सर्व किया है। बहुत ही टेस्टी बनती है ये सब्ज़ी और बहुत ही झटपट बन के तैयार हो जाती है। आपने ये रेसिपी को कभी भी ट्राई नहीं किया है तो एक बार तो ट्राई करना बनता ही है। और नेक्स्ट रेसिपी आप कौन सी देखना चाहते हो वो भी मुझे कमेंट बॉक्स पे लिख के ज़रूर बताइएगा, तो मैं आपके लिए लेके आऊँगी। तो मैं निधि आपको फिर मिलूँगी एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय एंड हैप्पी कुकिंग।